आज हम बनाएंगे एकदम टेस्टी चटपटे छोले। इन्हें हम सिर्फ 45 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। यदि आप पहली बार भी छोले बना रहे हैं तो इस रेसिपी से आपके छोले एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्रेशर कुकर में दो बड़े चम्मच तेल लेंगे और इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लिए हैं। इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, थोड़ी साबुत काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, दो तेज पत्ता और एक चम्मच जीरा है। इन्हें तेल में डालेंगे और अच्छे से चटकने तक भुन लेंगे। देखिए अब मसाले अच्छे से चटक चुके हैं। तो अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कट किए प्याज डालेंगे और इन्हें मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भुन लेंगे। चार मिनट के बाद देखिए अब प्याज अच्छे से भुन चुका है, इस पर लाइट गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब हम इसमें एक चम्मच कुटा हुआ लहसुन और एक चम्मच कुटा हुआ अदरक डालेंगे। अब आप अदरक और लहसुन को भी एक से दो मिनट तक भुन लीजिए। जब तक लहसुन और अदरक भुन रहा है हम मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए कटोरी में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेंगे। अब थोड़ा पानी डालते हुए इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। लीजिए अब मसालों का पेस्ट बनकर तैयार है और इधर लहसुन और अदरक भी अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें बनाया हुआ मसालों का पेस्ट डालेंगे और अब इसे चलाते हुए तीन से चार मिनट तक भुन लेंगे। चार मिनट के बाद देखिए अब मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, किनारों से ऑयल निकलने लगा है। तो अब हम इसमें दो पिसे हुए टमाटर डालेंगे। साथ ही इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे ताकि टमाटर जल्दी से पक जाएं। अब आप इसे अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक भून लीजिए। चार मिनट के बाद देखिए अब टमाटर भी अच्छे से भुन चुका है और किनारों से ऑयल निकलने लगा है। तो अब हम इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर भीगा हुआ चना लिया है। मैंने एक कप काबुली चना को रात को ही भिगो दिया था। अब ये अच्छे से फूल चुका है। अब इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे और मिक्स करते हुए दो मिनट तक भुन लेंगे। दो मिनट के बाद अब चना अच्छे से भुन चुका है। अब मैंने यहाँ पर चाय पत्ती का पानी लिया है। यहाँ मैंने दो चम्मच चाय पत्ती को एक कप पानी में दो से तीन मिनट तक उबाल कर लिया है। चाय पत्ती का पानी डालने से छोला का कलर बहुत अच्छा आता है, छोला पीले पीले नहीं दिखते।
अब हम इसमें पानी डालेंगे। आप यहाँ पर इतना पानी डालिए कि छोला जो है पानी में अच्छे से डूब जाए और पानी छोला के थोड़ा ऊपर तक रहे। अब आप इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और कुकर का ढक्कन लगाते हुए मीडियम फ्लेम पर छः से सात विसिल आने तक छोला को पका लीजिए। लीजिए, हमने छोला को पका लिया है और अब इसका सारा प्रेशर निकल चुका है। अब हम ढक्कन को खोलेंगे। देखिए, अब छोला बनकर तैयार है। इस पर बहुत अच्छा कलर आया है और देखने में ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अब इसमें थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एकदम टेस्टी ग्रेवीदार छोला बनकर तैयार है। हमने इसे मात्र 45 मिनट में बनाकर तैयार किया है। ये chole bhature के साथ, चावल के साथ या पूरी के साथ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।